आजकल 90 परसेंट लोगों को हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है, बाल हद से ज़्यादा झड़ने लगे हैं। कई लोगों की प्रॉब्लम होती है कि जो रूट से पूरे बाल झड़ गए हैं, बाल आ ही नहीं रहे हैं। तो इस रेमेडी को अगर आप लगाएंगे तो बाल अगर झड़ चुके हैं तो आना शुरू हो जाएगा, प्लस आपके जो बाल है उसको सिल्की Shine भी बनाएगा। हफ्ते में बस आपको एक से दो बार इस रेमेडी को लगाना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो हफ्ते में एक ही बार इसे आप इस्तेमाल कीजिए। सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से हमने इसे तैयार किया हुआ है। ये हमारे बालों के जड़ों में जाता है, जाके हमारे जो जड़ को मजबूत करता है। प्लस अगर आपको कोई फंगस इन्फेक्शन हो गया है तो उसे भी ये ठीक कर देता है। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को बनाना कैसे है, लगाना कैसे है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ले लेना है एलोवेरा के पत्ते, जो हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है फ्रेश एलोवेरा के पत्ते। आप कोशिश कीजिएगा कि फ्रेश ही लेंगे तभी ये रिज़ल्ट आपके बालों पे दिखेगा। अगर आप रेडीमेड ले लेंगे तो उतने अच्छे से रिज़ल्ट नहीं आ पाएगा, जैसे कि यहाँ पर वीडियो में मैं आपको बताई हूँ, जो रिज़ल्ट मैंने पाया है वो रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। तो आपको फ्रेश एलोवेरा के पत्ते ही लेना है। ये हमारे बालों को क्या करता है, सिल्की करता है, Shine करता है, रूट से मजबूत करता है एलोवेरा हमारे बालों को। अब यहाँ पर आपको एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लेना है। अदरक क्या करता है, जो फंगल इन्फेक्शन हो गया है उसे ये ठीक करता है और जो बाल झड़ गए हैं उसे वापस लेके आने में भी ये हेल्प करता है, क्योंकि हमारे ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ाता है। अब इसे आपको क्या करना है, एक मिक्सी जार में डाल लेना है। अब इसमें हम एक चीज़ और ऐड करेंगे, वो है लेमन। लेमन हमारे बालों को, हमारे जड़ों को क्लियर करता है। लेमन में विटामिन सी होता है जो हमारे जड़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पर मैं एक लेमन कट करके आपको डालना है ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके। इसमें आपको पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है अभी, बस इन तीन चीज़ों को आपको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए इसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे अच्छे से पीस लिया है। अब इसे हम छान लेंगे। तो जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसे आप छान सकते हैं, चाहे छन्नी की मदद से छानिए या फिर किसी कॉटन कपड़े में रख के छान लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं नेट का कपड़ा ली हूँ और इसे हम अच्छे से छानेंगे। तो इसका जो हमें ना सिर्फ जूस चाहिए होगा, ये बाकी का जो है आप चाहे तो ऐसे ही इसे अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिना छाने भी आप इसे अपने बालों पे लगा सकते हैं, बट इसे मैं छान ले रही हूँ क्योंकि इसके जितने भी गुण हैं, वो जितना भी इसका जूस है वो निकल के बाहर आ गया है। तो आप जैसे मर्जी चाहे वैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हाँ, इसमें मैं एक बात और बताना चाहती हूँ, अगर आपको ऑयल लगाना पसंद है तो वन टीस्पून यहाँ पर आपका जो भी फेवरेट ऑयल है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। बट uh, मुझे ज़्यादा ऑयल लगाना पसंद नहीं रहता है, बट फिर भी बालों के लिए ऑयल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है, तो महीने में आपको दो तीन बार तो ऑयल लगाना ही चाहिए। तो यहाँ पर मैं ऑयल ऐड नहीं कर रही हूँ। तो देखिए इसका जो जूस है हमने अच्छे से निकाली। अब यहाँ पर ये जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है फेनुग्रीक सीड, ये हमारे बालों को मजबूत बनाता है, बाल झड़ गए हैं उसे भी ठीक करके देता है। बालों की जितनी भी समस्या है ना, आप देखेंगे जो फेनुग्रीक सीड अगर हम अपने बालों पे लगाते हैं, मेथी कहते हैं इसे, मेथी दाना का पाउडर, इसे मैंने पीस के रख लिया था।
अब इसे हम डाल के एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। तो देखिए जो हमारा जूस था वो पतला था। अब ये फेनुग्रीक का जब पाउडर हम यहाँ पर ऐड करेंगे और कुछ देर के लिए आपको रख देना है, 10-15 मिनट के लिए आपको रख देना है ताकि ये अच्छे से फूल जाए और थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाए, ताकि इसे हम अपने बालों पे लगाएं तो जो हमारे बाल से ये टपके ना, नीचे गिरे ना, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर ऑयल लगाना आपको पसंद है तो आप ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। आपके बाल जो हैं बिल्कुल क्लियर रहना चाहिए, साफ रहना चाहिए। अब इसके बाद आपको सबसे पहले अपने जड़ों पे लगाना है। ईजीली आपके जड़ों में अच्छे से अप्लाई हो जाएगा। आप इसे चाहे तो अपने हाथों से भी लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं ब्रश से लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ आपके हाथों पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि जैसे हम मेहंदी लगाते हैं वो कलर हो जाता है तो कलर वलर नहीं होगा। आप इसे अपने हाथों से अच्छे से लगा के आपको मसाज करना है, अपने बालों को, अपने जड़ों को हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है। तो पूरे जड़ पे हम इसे लगाएंगे, जड़ से लेकर बाकी जैसे कि आपका बच जाता है तो जड़ से लेकर आपको टिप तक पूरा अप्लाई करना है। अब जब वॉश करेंगे ना तो आप देखेंगे आपके जो बाल है वो सिल्की हो जाएंगे, Shine हो जाएंगे और आपकी जो बाल है वो रूट से एकदम क्लियर हो जाएगी। जब हमारे रूट, हमारे जब स्कैल्प क्लियर होते हैं तो हेयर फॉल भी नहीं होता है, हमें ईचिंग भी नहीं होती है। और हेयर फॉल की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, बाल जैसे कि आज हमने वॉश कर लिया, दूसरे दिन ना बहुत ज़्यादा ईचिंग होने लगती है इस, और फिर जब ईचिंग होती है तो हम बहुत ज़ोर ज़ोर से खुजलाना शुरू करते हैं, तो इसकी वजह से भी हमारे जड़ों पे जो जड़ हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं और डैंड्रफ हो जाती है, बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये तीन चार चीज़ अगर आप ऐड करके अपने बालों पे लगाते हैं तो आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपकी जो बाल है वो एकदम सिल्की और Shine हो जाएंगे। हेयर फॉल होना तो टोटली बंद हो जाएगा। मेरे हो गए हैं तो I hope आपके भी हो ही जाएंगे। एटलीस्ट आप इसे ट्राई कर सकते हैं क्योंकि सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट हैं। आज तक कोई ऐसे रिजल्ट नहीं आया है क्योंकि हमारे परिवार में हम सभी लोग लगाते हैं तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। सबके जो बाल है बिल्कुल सिल्की है, Shine है। हाँ, यहाँ पर एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी, क्या होता है जब हम बाल धोते हैं, हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं तो हम केमिकल वाला सीरम लगाते हैं अपने बालों पर, उसकी वजह से भी हमारे जो बाल हैं वो ड्राई होना शुरू हो जाता है और बहुत ज़्यादा फिजी हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया। अब इसे अपने हाथों से अच्छे से मसाज कर लेना है जड़ जड़ में। यहाँ वीडियो को मैंने थोड़ा सा फास्ट कर लिया है तो आपको बिल्कुल हल्के हाथों से करना है क्योंकि गीले बालों में आपको बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, हल्के हल्के करना है। और आपका जो हाथ है ईजीली स्लाइड हो जाएंगे क्योंकि हमने यहाँ पर डाला है एलोवेरा। अब इसको अच्छे से मसाज करने के बाद आपको अपने बालों को बांध लेना है और ऊपर से एक शावर कैप लगा लीजिए या फिर कोई पॉलीथीन से इसे रैप करके रख दीजिए। एटलीस्ट कम से कम आपको ट्वेंटी टू थर्टी मिनट अपने बालों पे रहने देना है। और जब वॉश करेंगे तो कैसे वॉश करेंगे, फर्स्ट डे जैसे आपने वॉश करेंगे तो नॉर्मल वाटर से आपको वॉश करना है, ठीक है। आपको नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है और सेकेंड डे आपको फिर शैम्पू आप लगा सकते हैं या फिर आपको कहीं बाहर जाना है तो तुरंत ही आप शैम्पू इस्तेमाल कर सकते हैं। बट ज़्यादा आपको अगर रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आज जैसे फर्स्ट दिन हमने लगाया उस दिन आपको नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। नाइट में अच्छे से ऑयल मसाज कर लेंगे। अगर आपने इसमें ऐड नहीं किया है ऑयल तो एक्स्ट्रा आप नाइट में अच्छे से ऑयल मसाज कर लीजिएगा।
और सेकेंड डे आप इसको शैम्पू से वॉश कर लीजिएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।